Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में अथर्ववेद के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, वेद किसे कहते हैं? तो वेद प्राचीन भारत के साहित्य हैं तथा हिंदुओं के धर्म ग्रंथ भी हैं। वेद है, इसका अर्थ होता है ज्ञान। तो प्राचीन काल में क्या है कि जो लोग हैं वो, जो ऋषि लोग हैं वो एक जंगल में किसी सब बहुत सारे लोगों को इकट्ठा करके उनको ज्ञान उनकी बातें बताते थे और उन्हीं में से जो ज्ञान ग्रहण किया जाता था सुनकर उसे श्रुति ज्ञान भी कहा जाता था और उसे वेद भी कहा गया है। वेद है वो अपौरुषेय हैं। क्यों? क्योंकि ये किसी एक व्यक्ति द्वारा रचे गए, रचे हुए नहीं हैं। और श्रुति भी कहा गया है, क्यों? क्योंकि ये सुनकर ग्रहण किए गए हैं, ठीक है ना। तो देखिएगा वेद के बारे में, और वेद कितने हैं? तो वेद ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद इन और वेदों के बारे में जानकारी ये सब वीडियोज हमने पहले बनाए हुए हैं, आप वहाँ पर हमारे वीडियोज़ को देखिएगा और हमारे YouTube channel India old age को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको इतिहास से संबंधित और भी जानकारी प्राप्त हो सके। तो देखिएगा वेद हैं ये भारत, भारत के वेदों में भारत का जो प्राचीन ज्ञान है वो सुरक्षित है, ठीक है। और वेद प्राचीन भारत के साहित्य हैं तथा हिंदुओं के धर्म ग्रंथ भी हैं। वेद है ये सबसे प्राचीन ग्रंथों में से एक है। तो देखिएगा चार वेदों में से अथर्ववेद को आज हम पढ़ते हैं और जो ऋग्वेद है वो सबसे प्राचीन वेद है, अथर्ववेद है सबसे बाद का वेद है, अर्थात सबसे नया वेद है, ठीक है। तो देखिएगा अथर्ववेद संहिता हिंदू धर्म के पवित्रतम और सर्वोच्च धर्म ग्रंथ वेदों में से एक है। यह वेद सबसे बाद में लिखा गया। अथर्ववेद में देवताओं की स्तुति के साथ साथ चमत्कार, चिकित्सा विज्ञान और दर्शन के भी मंत्र हैं। इसके रचयिता श्री ऋषि अथर्व हैं। तो अथर्ववेद के रचयिता कौन है? श्री ऋषि अथर्व। यह वेद आर्य संस्कृति के साथ साथ अनार्य संस्कृति से भी संबंधित है। अतः इस वेद को पूर्व के तीन वेदों के समान महत्व प्रतिष्ठा प्राप्त नहीं है और इसे वेद त्रयी में शामिल नहीं किया गया है, ठीक है ना। तो देखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, वेद त्रयी किसे कहते हैं? तो वेद त्रयी में ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद हैं, अथर्ववेद नहीं है। इसमें 20 मंडल, 731 सूत्र, पाँच हजार चार सौ सत्तानवे मंत्र मिलते हैं, जिसमें से 200 मंत्र ऋग्वेद से लिए गए हैं। अथर्ववेद में तंत्र मंत्र, जादू टोना, शल्य चिकित्सा, औषधि विज्ञान की जानकारी भी मिलती है। ये अनार्य संस्कृति के तत्व हैं, ठीक है ना। तो अथर्ववेद में जो तंत्र मंत्र, जादू टोना, शल्य चिकित्सा, औषधि विज्ञान आदि हैं, ये अनार्य संस्कृति के तत्व हैं। इस वेद को भारतीय चिकित्सा शास्त्र का प्राचीनतम ग्रंथ कहा जाता है। तो भारतीय चिकित्सा शास्त्र का प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा वेद है?
अथर्ववेद। मगध अंग जैसे क्षेत्रों हस्तिनापुर के राजा परीक्षित का उल्लेख भी अथर्ववेद में मिलता है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। मगध अंग हस्तिनापुर के राजा परीक्षित का उल्लेख कौन से वेद में है? वो है आपका अथर्ववेद। मगध के लोगों को अथर्ववेद में व्रात्य कहा गया है। व्रात्य किसे कहा गया है? मगध के लोगों को। कहाँ पर? अथर्ववेद में। वैदिक संहिताओं में अथर्ववेद संहिता का अपना एक विशिष्ट स्थान एवं महत्व है, जहाँ ऋग्वेद आदि तीन संहिताएं परलोक संबंधी विषयों का प्रतिपादन करती है, वहीं अथर्ववेद संहिता लौकिक फल देने वाली भी है। इसमें मानव जीवन को सुखी तथा दुख रहित बनाने के लिए किए जाने वाले अनुष्ठानों का उल्लेख मिलता है। अथर्वा नामक ऋषि इसके प्रथम दृष्टा हैं, अतः उन्हीं के नाम पर इस वेद का नाम अथर्ववेद पड़ा। इसके दूसरे दृष्टा अंगिरस ऋषि हैं, इस कारण इस वेद को अथर्वांगिरस वेद भी कहा जाता है। अथर्वा अंगिरस वेद कौन से वेद को कहा जाता है? अथर्ववेद को। इसकी कुछ ऋचाएं यज्ञ संबंधी तथा ब्रह्म विद्या विषय हैं, इसी कारण ऋग्वेद भी इस वेद को कहा जाता है। किंतु इसके अधिकांश मंत्र लौकिक जीवन से संबंधित है। सामान्य मनुष्य के विचारों, विश्वासों तथा अंधविश्वासों आदि का विवरण अथर्ववेद में प्राप्त होता है। रोग निवारण, तंत्र मंत्र, जादू टोना, साप वशीकरण, आशीर्वाद, स्तुति, दीर्घायु, सुंदर वृष्टि, प्रायश्चित विवाह, प्रेम, राजक्रम, मातृभूमि महात्म्य आदि विविध विषयों से संबंधित मंत्र अथर्ववेद में मिलते हैं। आयुर्वेद के सिद्धांत तथा व्यवहार की अनेक बातें भी इसमें भरी पड़ी हैं। इस प्रकार यह ग्रंथ लौकिक आचार व्यवहार का एक विश्वकोश ही है। काव्य की दृष्टि से भी यह उच्च कोटि का संकलन है, जिसमें अत्यंत सुंदर एवं हृदय स्पर्शी गीति काव्यों का समावेश हुआ है। अथर्ववेद भाषा तथा छंद की दृष्टि से ऋग्वेद के बहुत बाद की रचना प्रतीत होता है। इसकी भाषा अनेक रूपों में ऋग्वेद से अर्वाचीन है। इसमें वर्णित सभ्यता का स्तर भी निरंतर है। कुछ विद्वान इसमें आर्य तथा आर्यतर अर्थात बाद की तत्वों का समन्वय देखते हैं। अब देखिएगा, सबसे इम्पोर्टेंट बात है जो सभी वेदों से संबंधित है ये चीजें, ठीक है ना। अथर्ववेद के दो भाग या शाखाएं हैं, शौनक शाखा, पिप्पलाद शाखा। तो अथर्ववेद की शाखा या अथर्ववेद के दो भाग कौन कौन से हैं? शौनक शाखा, पिप्पलाद शाखा। अथर्ववेद के पुरोहित ब्रह्मा अर्थात जो यज्ञ का निरीक्षण करता है। तो अथर्ववेद के पुरोहित कौन से हैं? ब्रह्मा। अथर्ववेद के उपवेद शिल्पवेद। अथर्ववेद के ब्राह्मण ग्रंथ गोपथ। अथर्ववेद के उपनिषद मूण्डक, माण्डूक्य और प्रश्न।
अब देखिएगा मूण्डक, तो जो मूण्डक अथर्ववेद का उपनिषद है इसमें सत्यमेव जयते का उल्लेख किया गया है और इसके साथ साथ यज्ञ की तुलना फूटी हुई नाव से की गई है, ठीक है ना। तो देखिएगा इस वीडियो में हमने अथर्ववेद के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करी और आगे के वीडियोज भी आपको ऐसे ही मिलते रहें। इसके लिए आपको हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। धन्यवाद।